बेल्कम टू माई यूटूब चैनल एंड प्रेस बेल आइकन फॉर निव वीडियो दोस्तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को पाने के लिए बेल आइकन को फ्रेस करें वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें आज का टॉपिक है मिग बेल्डिंग पार्ट फाईब हिंदी में है यह यह questions BHEL Railway हर्यान एक्षटाफ सेलेक्शन कमीशन UPSHC सेल MPVGS में पूछे गए questions है काफी important questions है तो यह सुरू करते हैं Question number 1 building किस building में wire electrode का प्रियोग किया जाता है तो आप सो बताना है option A MIG MAG option B SAW option C electro select building option D उप्रोक सभी यानि right answer है इसका MIG MAG उप्रोक सभी यानि उप्रोक सभी जो building है इसमें wire electrode का प्रियोग किया जाता है next question wire electrode पर copper की परत क्यों चड़ी होती है option A धूल तता जंग से रोकने के लिए option B चमक बढ़ाने के लिए option C सुन्दर दिखने के लिए option D कोई नहीं right answer है इसका option A धूल तता जंग से रोकने के लिए इसलिए copper की परत चड़ाई जाती है question number 3 bear wire electrode होते हैं तो आपको पताना है bear wire electrode कैसे होते हैं option A flux coating चड़े हुए option B बिना coating के option C slightly coating चड़े हुए option D इन में से कोई नहीं right answer है option A नहीं स्वारी option C slightly coating चड़े हुए जो copper की पतली से परत चड़ी रहती है उसको sliding coating चड़े हुए कहते हैं gas flow meter में लिखे number क्या दरसाते हैं option A गैस प्रभा की दर option B गैस का प्रेशर option C गैस का दवाब option D इन में से कोई नहीं right answer है option A गैस प्रभा की दर यानि किस दर से गैस निकल रही है वो नम्मर दरसाते हैं next question गैस फिलो मीटर में गैस प्रभा ना पा जाता है option A लीटर प्रत मिनट में option B लीटर प्रत गंटा में option C लीटर प्रत सेकंड में option D इन में से कोई नहीं right answer है option A यानि लीटर प्रत मिनट में गैस फिलो मीटर में जो फिलो मीटर ना पता है लीटर प्रत मिनट में next question गैस फिलो मीटर में गैस का प्रवा किसके द्वारा कंट्रोल होता है option A, adjustable valve option B, knob option C, adjustable pin option D, कोई नहीं right answer है option A, adjustable valve के द्वारा गैस फिलो मीटर में गैस कंट्रोल होती है next question गैस फिलो मीटर किसका बना होता है option A, काच का बना होता है option B, low A का बना होता है option C, मिट्टी का बना होता है option D, फाइवर का बना होता है right answer है option A, काच का बना होता है यानि गैस फिलो मीटर की जो बोड़ी होती है काच की बनी होती है next question GMAW के अन्य नाम क्या है GMAW के अन्य नाम क्या है Option A, MIG Option B, CO2 Option C, MAG और Option D, सभी तो ये MAG और CO2 सभी है Option D, right है GMAW के नाम सभी है Next Question CO2 Welding का अधिकतर किस धातू के लिए प्रियोग किया जाता है Option A, Carbon और Alloy Steel के लिए Option B, PITAL के लिए Option C, TAMI के लिए Option D, Jink के लिए Right answer है Option A, Carbon और Alloy Steel के लिए Next Question Question No.10 CO2 Welding, MIG की अफेक्षा, खाली जगे पैनिटेशन देती है Option A, गहरा Option B, कम देती है Option C, बराबर देती है और Option D, बहुत कम देती है यानि, Right answer है Option A, CO2 Welding, MIG Welding की अफेक्षा, गहरा पैनिटेशन देती है Next Question अधिक इस्पेटर आते है Next Question MIG Welding में इस्पेटर, CO2 Welding की अफेक्षा, खाली जगे आते है Option A, कम आते है Option B, ज़ादा आते है Option C, बराबर आते है Option D, बहुत ज़ादा आते है Right answer है Option A, कम यानि, MIG Welding में इस्पेटर, CO2 Welding की अफेक्षा, कम आते है Next Question किस इलेक्टोर में इस्टप एंड नहीं होता है Option A, वायर इलेक्टोर में नहीं होता है Option B, इस्टिक इलेक्टोर में नहीं होता है Option C, दोनों में नहीं होता है Option D, इन में से कोई नहीं Right answer है Option A, वायर इलेक्टोर में इस्टप एंड नहीं होता है Next Question किस वेल्डिंग में बेल्ड मेटल के ठंडा होने की दर अधिक होती है Option A, CO2 वेल्डिंग में Option B, MMAW वेल्डिंग में Option C, दोनों वेल्डिंग में Option D, कोई नहीं Right answer है Option A, CO2 वेल्डिंग में CO2 वेल्डिंग में बेल्ड मेटल के ठंडा होने की दर अधिक होती है दोस्तो वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्ते हैं आधिक motivation मिले और comment करके आप जरूर बताएं जो भी आपको इससे सम्मंदित कुछ पूछना हो comment जरूर करें और वीडियो को like करना ना बूलें अपने दोस्तों साथ share कर दीजिए like कर दीजिए और कुछ पूछना है तो comment करके बता दीजिए